हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रवीर और आप देख रहे हैं tech and techniques. और आज के इस वीडियो में हम आपको फिर से दिखाने वाले हैं bass ka BAAP. bass ka BAAP मतलब sweton 18PT2000 Sub. ये वीडियो हम दोबारा इसलिए लेके आ रहे हैं क्योंकि इस speaker के साथ हम एक सेटअप तैयार करके दे रहे हैं एक कस्टमर को। तो हमने सोचा क्यों ना 4 सबवूफर के साथ इसका टेस्टिंग आपको सुनाया जाए। ओनली सबवूफर का टेस्टिंग भी और टॉप के साथ भी इसको हम प्ले करके आपको दिखाएं। सो आज के इस वीडियो में आपको इस प्रोडक्ट का थोड़ा सा स्पेसिफिकेशन और एक कंप्लीट टेस्टिंग हम दिखाने वाले हैं। सो आशा करता हूं आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगेगा। सो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। sweton 18PT2000 Sub की टेस्टिंग के लिए हम आज यूज़ करने वाले हैं ये कैबिनेट्स। ये जो कैबिनेट है ये हॉर्न लोडेड कैबिनेट है और इसका बैक वेंटिलेशन नहीं होता। इसमें आपको बहुत अच्छा बूमिंग और वाइब्रेशंस भी मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने दो कैबिनेट्स में sweton 18PT2000 Sub को फिट कर लिया है। इसका मैंने अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है पूरी डिटेल के साथ। आप अगर चाहें bass ka BAAP वीडियो चेक कर सकते हैं, उसमें मैंने सारी चीज़ें speaker के बारे में कवर किया हुआ है। इस वीडियो को दोबारा लाने का रीज़न ये था क्योंकि मैंने ऑलरेडी दो सबवूफर का इसका टेस्टिंग सुना हुआ था और मैं चाहता था कि इसका 4 सबवूफर का एक टेस्टिंग मैं खुद सुनूं और आप लोगों के साथ शेयर करूं। और ये जो हॉर्न लोडेड कैबिनेट है इसमें इसका 4 सबवूफर के साथ रिजल्ट किस तरह का रहता है वो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहता था। अगर आपने पिछला वाला इसका वीडियो नहीं देखा है तो आप सबके लिए मैं इसका स्पेसिफिकेशन थोड़ा बहुत शेयर कर लेता हूँ। ये जो speaker है ये 2000 वाट AES में है और ये जो speaker है ये 6 inch in out voice call में आता है और इसका जो मैग्नेट है ये 330 में है। ये काफ़ी मैसिव साइज का है इसका मैग्नेट और इसका जो वेट है ये भी काफ़ी ज़्यादा है, मतलब 34 kg तक इसका जो नेट वेट है। और इस speaker का जो फ्रीक्वेंसी रेंज है वो है 20 हर्ट्ज से लेके 2 किलोहर्ट्ज़ तक। लास्ट टाइम जब हमने speaker का टेस्टिंग किया था, इसका वाइब्रेशन और पंच दोनों काफ़ी अच्छे हमें सुनने को मिले थे। ये speaker आप अगर चाहें 20 हर्ट्ज से लेके 150 हर्ट्ज तक कोई भी फ्रीक्वेंसी रेंज में चला सकते हैं। हर वो फ्रीक्वेंसी में इसका रिस्पॉन्स आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, चाहे आप वाइब्रेशंस में ही चलाएं या फिर इसको वाइब्रेशन और पंच का मिक्सचर बना के चलाएं। तो हर वो फ्रीक्वेंसी रेंज में ये speaker हमें ऑलरेडी काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे चुका है दो सबवूफर के साथ। और आज इस वीडियो में हम 4 सबवूफर के साथ इसका टेस्टिंग करेंगे और टेस्टिंग सुनने के बाद आप हमें कमेंट करके बिल्कुल बताएं कि इसका टेस्टिंग जो है आपको कैसा लगा, आपको इसका पंच वाइब्रेशन दोनों तरफ से ये speaker आपको किस तरह का सुनने को मिला।
सो ऑलमोस्ट ये जो speaker है ये कैबिनेट में फिट हो चुका है। अभी हम इसका जो ऊपर का कैप है वो लगाएंगे और इसको टेस्टिंग करेंगे। और टेस्टिंग जो है वो हम ओनली सबवूफर का टेस्टिंग आपको सुनाने वाले हैं। और एंड में थोड़ा सा क्लिप जहाँ पे हम थोड़ा सा टॉप का भी ऐड करके हम इसको टेस्टिंग करेंगे। और 4 सबवूफर के साथ इसका टेस्टिंग कैसा रहता है इसका रिकमेंडेशन हम एंड में जानने वाले हैं। अभी ये टेस्टिंग के लिए रेडी है। पहले सबवूफर का टेस्टिंग हम सुन लेते हैं और एंड में हम टॉप के साथ भी इसका टेस्टिंग सुनेंगे। और इस सबवूफर की टेस्टिंग के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं बीटा 3 DT 4000, दो DT 4000 के ऊपर हमने यहाँ पे डाला हुआ है ये 4 सबवूफर। तो चलिए इसका हम टेस्टिंग सुन लेते हैं।
सो दोस्तों, आपने देखा sweton 18PT2000 Sub का एक कंप्लीट इंस्टॉलेशन एक सबवूफर में, और इसका टेस्टिंग भी आपने सुना। और आप हमें बताएं 4 सबवूफर में ये किस तरह का रिस्पॉन्स दे रहा है। पर्सनली मैंने जो फील किया ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, काफ़ी हार्ड है इसका वाइब्रेशन और इसका जो पंच है ये भी काफ़ी अच्छा आता है। जबकि 2000 वाट के जितने स्पीकर्स होते हैं उनमें पंच थोड़ा सा कम पड़ता है, लेकिन इस speaker में आपको पंच भी बहुत अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। सो इसका जो टेक्निकल डिटेल्स है मैंने शेयर किया है वीडियो के अंदर। ऑल ओवर ये जो speaker है मेरी तरफ से आपको फुल्ली रिकमेंडेड है। अगर आप ढूंढ रहे हैं एक 2000 वाट का speaker जो 2000 वाट AES में हो, तो ये speaker मेरी तरफ से आपको रिकमेंडेड है। आप अगर चाहें इस speaker के साथ अपना सबवूफर रेडी कर सकते हैं। सो दोस्तों, फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आने वाला हूँ वो वीडियो काफी अच्छी रहने वाली है, काफी आपके लिए इंफॉर्मेटिव भी और आपको कुछ नए प्रोडक्ट्स भी देखने को मिलने वाले हैं। तो उस वीडियो का वेट जरूर कीजिए, क्योंकि हम इस सबवूफर के साथ जो सेटअप दे रहे हैं उसका कंप्लीट वीडियो आपको आगे देखने को मिलेगी। सो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी you soon.